अगर आपके घर में है शमी का पौधा तो ये वीडियो जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, शमी के पौधे में ये गलती कभी मत करना। अगर घर में लगा है शमी का पौधा तो ये जानकारी आपको जरूर जाननी चाहिए। कहीं आप शमी के पौधे के साथ ये गलतियां तो नहीं कर रहे हैं। पढ़ सकते हैं लेने के देने, शनिदेव अत्यंत क्रोधित हो सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है, एक निवेदन है कि कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव अवश्य लिखे और वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, शनि को न्यायाधीश का दर्जा प्राप्त है, इसलिए जब शनि की महादशा आती है तो बनते काम भी बिगड़ने लगते हैं। आपको बता दें कि शनिदेव का स्थायी रूप में शमी के पौधे में वास होता है। शमी का पौधा घर में लगाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और उस व्यक्ति को राहु केतु और शनि के बुरे प्रभाव से बचाव मिलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं शमी का पौधा घर में यूं ही नहीं लगाया जाता। इस पौधे को घर में लगाने से पहले कुछ बातों का ध्यान अवश्य रखें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर वन, अगर नियमित रूप से शमी के पौधे की पूजा की जाए, सरसों के तेल का दीपक नियमित रूप से जलाया जाए तो शनि दोष और वास्तु दोष बहुत जल्दी दूर हो जाते हैं। साथ ही पितृदोष भी दूर हो जाता है। धीरे-धीरे उस घर में खुशियां आ जाती है, धन दौलत सब कुछ हासिल हो जाता है और कर्ज भी उस व्यक्ति पर नहीं होता। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं भी शनिदेव की आराधना और पूजा करता हूँ। जो व्यक्ति सच्चे दिल से शमी के पौधे की पूजा करता है तो शनिदेव उस व्यक्ति का कभी भी बुरा नहीं करते। वो व्यक्ति हो जाता है धन दौलत से मालामाल। शनिदेव बहुत खुश होते हैं। दोस्तों, नंबर दो, शमी का पौधा घर में लगाने से घर से नकारात्मक प्रभाव दूर हो जाते हैं। आप मानो या ना मानो, लेकिन किसी दुश्मन ने घर पर अगर टोने टोटके किए हैं या फिर किए होंगे तो शनिदेव उसका नाश कर देते हैं। ऐसे ही कोई भी बाहर का व्यक्ति घर पर टोना टोटका नहीं कर सकता। भूत बाधा सभी भाग जाते हैं। दुश्मनों से परेशानी नहीं रहती। दुश्मन से परेशान व्यक्ति को शमी के पौधे की विशेष पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने पर दुश्मनों पर विजय प्राप्त होती है।
और ये शत प्रतिशत सही है, क्योंकि भगवान राम ने रावण से युद्ध करने से पहले शमी के वृक्ष की पूजा की थी और मांगा था वरदान कि रावण से विजय प्राप्त हो। और इसी के चलते शमी के पौधे को मन्नत का पौधा भी कहा जाता है। दोस्तों, नंबर तीन, शनिदेव अत्यंत क्रोधी देवता है। इनकी पूजा पाठ में छोटी सी गलती होने पर इन्हें क्रोध आ जाता है और जब शनिदेव प्रसन्न होते हैं तो व्यक्ति को राजा बनते देर नहीं लगती। ऐसे में अगर आपके घर में शमी का पौधा लगा है तो ये गलतियां करने से बचे। कई लोग जाने अनजाने में शमी के पौधे को गलत दिशा और गलत जगह पर रख देते हैं, जिससे वह उस व्यक्ति के बर्बादी का कारण बनता है, साथ ही मृत्यु का भी कारण बन सकता है। जैसे कि इस पौधे के पास ठीक नाली ना हो, कूड़ा कचरा, गंदगी, मिट्टी, गंदी वाली मिट्टी उस पौधे के पास नहीं होनी चाहिए। जब भी आप पौधे को लगाए तो उसमें गोबर का खाद जरूर लगाए और साथ में मिट्टी का इस्तेमाल ही करें। केमिकल का इस्तेमाल भूल से भी ना करें। जो व्यक्ति ऐसी गलती करता है तो सीधे तौर पर बर्बादी उसके घर पर शुरू हो जाती है। ऐसे घर पर आ जाती है गरीबी। और जो लोग शमी के पौधे को बहुत अच्छे से केयर करते हैं तो उस घर में धन दौलत का अंबार लगता है। शनिदेव भी उस व्यक्ति से प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, नंबर चार, कहाँ लगाए शमी का पौधा और कहाँ नहीं। शमी का पौधा आप अपने बगीचे पर लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं और बालकनी में भी लगा सकते हैं, द्वार पर भी लगा सकते हैं। सवाल यह है कि वहां पर साफ सफाई होनी चाहिए। शमी के पौधे को आप घर से निकलते वक्त उस दिशा में लगाए कि जब भी आप घर से बाहर निकले तो ये आपके दाहिने हाथ पर हो और उसी दिशा में इस पौधे को लगाए। शमी के पौधे को छत पर भी लगा सकते हैं। छत पर आप इस पौधे को दक्षिण दिशा में रखने की कोशिश करें। अगर रोशनी नहीं आती तो आप इसे पूर्व दिशा में ईशान कोण में भी लगा सकते हैं। दोस्तों, नंबर पाँच, पूजा में सरसों का तेल। जी हाँ, सरसों के तेल का दीपक इसके नीचे लगा सकते हैं। शमी के पौधे में आप सरसों के तेल का यूज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरसों के तेल का दीपक नियमित रूप से इसके नीचे जरूर जलाए। अगर सरसों का तेल नहीं है तो तिल का तेल जलाए, लेकिन कोशिश करें कि सरसों के तेल का ही इस्तेमाल हो, क्योंकि शनि देव को अत्यंत प्रिय है सरसों का तेल। तो शमी के पौधे के पास शाम को दीपक जरूर जलाए। यही काम आपको करना है। शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित है, इसलिए इन्हें जो तेल चढ़ाया जाता है उसका भी दीपक बनाकर आप तेल जरूर चढ़ा सकते हैं, तो आपको विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी शमी के वृक्ष के बारे में। दोस्तों, जो लोग भगवान शनिदेव का आशीर्वाद पाना चाहते हैं वो लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। जय शनिदेव। धन्यवाद।